हेलो बच्चों, अस्सलाम वालेकुम and welcome to SHAHID SIR'S EDUCATION POINT। बेटा हम बात कर रहे थे, कल हमने डिस्कस किया था वुड्स डिस्पैच 1854। तो वुड्स डिस्पैच में हमने सारे पॉइंट्स आपके साथ डिस्कस किए हैं और आज हम इस वुड्स डिस्पैच को बेटा पॉपुलरली हम कहते हैं Magna Carta of Indian education and it is the corner stone of Indian education. ये इन इसके इतने नाम क्यों हैं? क्योंकि बेटा ये पहला डॉक्यूमेंट है जिसने कहा कि it is education is the government is responsibility, और उसने कुछ ऐसे पॉइंट्स भी बताए जो अभी तक किसी भी इंग्लिश मैन ने नहीं कहे थे। तो it was a one man committee, okay my dear. तो it was a very comprehensive report consisting of 100 paragraphs. तो बेसिकली जब चार्ल्स वुड इंडिया आ गए थे, किसके कहने पे? लॉर्ड डलहौजी के कहने पे, because the Lord Dalhousie was the then governor general of India. Britishers की अगर हम बात करेंगे, ठीक है, तो इसको बुलाया गया इंडिया। तो इंडिया में उसने पहले मुआयना किया, अच्छी तरह से रिसर्च की, फिर वो इंग्लैंड वापस चला गया। तो वहाँ से वो इसने रिकमेंडेशंस दिए और उसको डिस्पैच किया इंडिया, ठीक है। That's why it is called as Wood's dispatch. I hope it is clear to you. तो मैंने कल डिस्कस किए थे सात आठ पॉइंट्स मैंने आपके साथ शेयर किए थे। रिकमेंडेशन, रिकमेंडेशंस बोलो या फीचर्स आप बोल सकते हो, तो आप देख सकते हैं इस तरह। इसमें establishment of universities, grant in aid, establishment of public instructions, graded schools, uh, talked about the mass education, rejected the filtration theory, uh, talked about the vocational education, Muslim education, women education, training of the teachers. ये सारे पॉइंट्स मैंने इंशाल्लाह डिस्कस किए हैं आपके साथ, सॉरी डिस्कस किए हैं अल्हम्दुलिल्लाह आपके साथ। तो आज हमारा जो टॉपिक है, आज हमारा टॉपिक है बेटा yes my dear, merits of Wood's dispatch. हालाँकि मैंने आपको कल कहा था लेक्चर में ही कि वुड्स डिस्पैच के जो MERITS और DEMERITS हैं वो आप खुद लिख सकते हो, लेकिन चले कोई मसला नहीं है, तो हम यहाँ आपके साथ शेयर कर, करेंगे MERITS ऑफ वुड्स DESPATCH। देखिए भाई, सबसे पहला पॉइंट बहुत सिंपल है, बहुत ईजी है, can be asked in your examination. अगर हम पहला पॉइंट देखेंगे, the Wood's dispatch started a new area in Indian educational system by clearly defining objectives of education. आपको पता है जब हमने कल डिस्कस किया था एम्स ऑफ एजुकेशन, मैंने आपको वहाँ से ही बताया था कि वुड्स डिस्पैच जो था वो पहला डॉक्यूमेंट था जिसने क्लियरली ऑब्जेक्टिव्स ऑफ एजुकेशन को फ्रेम किया, ठीक है, या डिफाइन किया। That's the first one.
Number second, it presented comprehensive scheme of education. Yes, my dear, Wood's Dispatch is also called as comprehensive report. Okay, तो it presented a comprehensive scheme of education embracing primary, secondary and higher education. आपको पता है मैंने आपको कहा था he gave the concept of graded schools my dear. तो ग्रेडेड स्कूल्स में आपको पहला प्राइमरी आएगा, फिर सेकेंडरी आएगा, फिर हायर आएगा। तो यहाँ पे आप लिख सकते हो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक फीचर है वुड्स DISPATCH का। It presented comprehensive scheme of education embracing primary, secondary and higher education. Okay my dear, जल्दी से चलते हैं तीसरे पॉइंट पे। The principle of downward filtration theory was discarded by the Wood. Okay, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि लॉर्ड मैकॉले जो है, मैकॉले जो है उसने क्या कहा, उसने कहा, कहा कि mass education is not possible, so we should not, we should, we should, we should give education drop by drop, यानी एजुकेशन को फिल्टर करो from higher to the lower strata of the society. अब ये जाहिर सी बात है हमारी सोसाइटी में जो अपर स्ट्रेटा है अगर वो एक एजुकेशन का ड्रॉप पहले उनको मिलेगा तो आप अंदाज़ा लगाओ एजुकेशन उतनी कम है, उतनी कम है, वो पहले स्ट्रेटा से नीचे नहीं आ सकती है। तो इसका मतलब क्या था लॉर्ड मैकॉले का कि भाई एजुकेशन को दो, लेकिन elite group of the society, जो बिल्कुल अगर आप मूवीज़ में भी आपने देखा होगा कि जब ब्रिटिशर्स के अंडर गवर्नमेंट इंडिया था तो वहाँ पे जो इंडियंस थे, जो एलीट ग्रुप्स थे, वो बिल्कुल पूरा सपोर्ट करते थे किनको, ब्रिटिश गवर्नमेंट को। ओके, दैट्स वाई तो लॉर्ड मैकॉले ने कहा कि भाई we should give education to the, not to the masses but selected few people in the society. तो इसने मैस एजुकेशन को डिस्कार्ड किया। लेकिन जो वुड्स DISPATCH था, वुड्स DISPATCH ने फिल्ट्रेशन थ्योरी को क्या किया, नेग्लेक्ट किया और कहा नहीं, we should give education to the masses, right. अगर आप पॉइंट नंबर 4 देखोगे, the Wood's Dispatch emphasized on the vocational education. ये भी आप लिख सकते हो बेटा, वोकेशनल एजुकेशन, या बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स हैं जो आप खुद लिख सकते हो, जो आपने, आ, या graded, he talked about the graded schools, he talked about, about the grant in aid, public instruction, ये भी आप आराम से लिख सकते हो बेटा, कोई मसला नहीं है। Uh, question, sorry, uh, point number um, uh, 5, the Wood's Dispatch recommended scholarship for the poor and deserving. आपको पता है मैंने एक पॉइंट आपको बताया था, ग्रे, मतलब, uh, ग्रांट इन एड, तो ग्रांट इन एड में ये भी आएगा कि scholarship should be given to the poor student so that they can complete their education, right. And number sixth point, language teaching was encouraged by the dispatch. As a result, regional languages and classical languages are taught in the schools. Okay my dear, आपको पता है जो ओरिएंटल एंड ऑक्सीडेंटल कंट्रोवर्सी थी, तो मैकॉले ने सपोर्ट किया था इंग्लिश एजुकेशन को, ही totally neglected the uh, Oriental language, but Wood's Dispatch was the document who realized the importance of Oriental language, and there was option, there was a provision that you can use the regional language and classical language, you can teach them in your school. So these are my dear 6 points. अगर क्वेश्चन, uh, लॉन्ग आंसर आया खाली MERITS और DEMERITS, तो जितने भी रिकमेंडेशंस मैंने वहाँ पे आपको बताए उन रिकमेंडेशंस को भी आप लिख सकते हो in terms of merit. I hope बेटा आपको अच्छे से समझ आ रहा है कि मैं क्या कहना चाहता हूँ, ठीक है। तो चलते बेटा डायरेक्टली अब DEMERITS पे आते हैं, देखते हैं कौन-कौन से DEMERITS हैं, अ, वुड्स DISPATCH के। Number 1, the dispatch in reality prompted western literature. Okay, ये तो जाहिर सी बात है, जब मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन की बात की थी वहाँ पे, no doubt oriental language was encouraged, but medium of instruction was still English. So इसका मतलब है चार्ल्स ने भी प्रमोट क्या किया, western literature and knowledge of government office, shown preference for the person educated in English. तो इंग्लिश को ही प्रेफरेंस दी दी गई। क्यों भाई? Charles Wood himself was an English man, तो ये तो जाहिर सी बात है। Number 2, the Wood's Dispatch could not manage the educational system as well. Okay, ये भी कहा गया कि जो पूरा एजुकेशन सिस्टम था इंडिया का अंडर द ब्रिटिशर्स, तो इसको भी चार्ल्स वुड ने अच्छी तरह से मैनेज नहीं किया था। Number third, the mass education did not become reality. No doubt Charles Wood ने मास एजुकेशन के बारे में कहा, लेकिन ये रियलिटी में साबित नहीं हुआ, तो इसको इंप्लीमेंट नहीं किया गया। Okay, number 4, the dispatch was more interested in promoting western knowledge and culture. ये तो पहला ही पॉइंट है, इसको आप नेग्लेक्ट कर सकते हो। Number 5, women education continue to be neglected. No doubt कि women education was given, uh, due importance, but still it was neglected. हालाँकि चार्ल्स वुड ने कहा कि women must be educated, but फिर भी वुमेन्स को नेग्लेक्ट किया गया। Number 6, Dispatch did not promote vocational education as was required. In fact, the idea was postponed indefinitely. भाई मैं जाहिर सी बात है वोकेशनल एजुकेशन के बारे में कहा, लेकिन इसको भी आगे नहीं लिया गया। तो बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स हैं my dear, बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स हैं जो आ, क्या कहते हैं चार्ल्स वुड ने रिकमेंड किए। चार्ल्स वुड ने खाली रिकमेंड किए, मैंने वही से आपको बताया। फिर ये दीगर सवाल है कि गवर्नमेंट इन पॉइंट्स को आगे ले जा सकता है कि नहीं, तो उन्होंने नहीं लिया, तो इसका मतलब है ये तो डिमेरिट में आएगा। I hope beta this is clear to you. So this was all about MERITS and DEMERITS of Charles Wood या वुड्स DISPATCH. तो बहुत सिंपल है, बहुत इजी है, कोई मुझे अब ये नहीं कहेगा कि लेंथी नोटिस है, वो है, ये है। मैं भाई एक एक पॉइंट को यहाँ पे क्लियर कर रहा हूँ। तो जो मैंने नोटिस पे लिखे हैं ना, वही पॉइंट्स वाला मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। स्टिल then अगर आपको समझ में नहीं आएगा तो मैं उसमें क्या कर सकता हूँ।
मेरा काम है आपको अच्छी डायरेक्शन देना, फिर आपका काम है उस पर मेहनत करना। देखो भाई, सारे नोटिस अवेलेबल है। स्टिल देन फोर्थ सेमेस्टर इतना कमज़ोर है, इतना कमज़ोर है कि खाली दो या चार स्टूडेंट्स ने नोट्स को प्रेफर किया है। I don't know why कि मेरे नोट्स में खराबी ऐसी क्या है। चले भाई, अगर still then if you feel कि नोट्स की बहुत ज़रूरत है तो यू कैन बेटा कॉन्टैक्ट मी। तो कॉन्टैक्ट करने के बाद I am going to provide you the notes. तो my contact number is again seven seven eight zero eight one seven three zero two. बेटा डोंट मिस दिस अपॉर्चुनिटी. ये नोट्स जो है आगे जाके आपको बहुत ज़्यादा हेल्प भी मिल सकती है जब आप, आपका इंटरेस्ट एंट्रेंस में होगा आगे जाने का, तो ये आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल साबित होगी। Thank you, may Allah bless you and keep always learning.